Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. तो फ्रेंड बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई है Sharda Motors लिमिटेड में। शारदा मोटर्स जो लिमिटेड कंपनी है, मल्टीनेशनल कंपनीज में नाम आता है, ऑटोमोटिव कंपनी। अगर इसका पार्ट बनना चाहते हो पूरा वीडियो को देख लेना। फ्रेशर्स के लिए ओपनिंग यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। इससे पहले कहूँगा अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि कोई भी हमारी लेटेस्ट वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपके पहुँच सके। तो फ्रेंड यहाँ पर आपने गूगल लिखना है और गूगल में जो है आपने लिख देना है शारदा मोटर्स करियर्स। जैसे आप लिखेंगे पहला लिंक आपको सर्च करते हुए अपने मोबाइल या फिर आप पीसी जिससे भी आप यूज़ कर रहे हैं उससे आपको सर्च करके पहला लिंक ये दिखेगा, इसको क्लिक कर देना और यहाँ पर जो है कंपनी की वेबसाइट का करियर्स का पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो फ्रेंड जैसे ही यहाँ पर आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा राइट हैंड साइड में करंट ओपनिंग। इस करंट ओपनिंग को आप क्लिक कर देना और करंट ओपनिंग को जैसे क्लिक करेंगे फर्दर इस तरह का पेज आपको लिंक ओपन होगा और यहाँ पर आपको लेटेस्ट ओपनिंग दिखाई जाएगी। तो यहाँ पर आपको 14 रिजल्ट मिल रहे हैं और जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए इंजीनियर की वैकेंसी आई है पुणे महाराष्ट्र चाकन के लिए, ठीक है। तो ये है 15 दिसंबर की वैकेंसी है, कंपनी डाली है। इसको ओपन कर देता हूँ। कंपनी आपका नाम सामने आ गया है। ये जो आपका प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए शारदा मोटर्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड में इस तरह की पोजीशन जो डिस्क्रिप्शन आपको बताया गया है। डेली जो है आपको प्रोडक्शन प्लान के अकॉर्डिंग ही जो है वो प्रोडक्शन करवानी है, मैन पावर को यूटिलाइज़ करना है, इंश्योर है मटेरियल अवेलेबल हो लाइन पे, किसी भी तरह का प्रोडक्शन या का जो है लॉस ना हो मैन्युफैक्चरिंग का। तो इसके साथ ही मैन पावर मशीन्स का आपने ध्यान रखना है थ्री एम का, और साथ में क्वालिटी के अकॉर्डिंग ही, मतलब आपने प्रोडक्शन तो देनी है, क्वालिटी भी मेंटेन वहाँ पर हो, जो आपने प्रोडक्ट जो है मैन्युफैक्चर वहाँ करवाने अच्छी क्वालिटी के साथ हो, तो ठीक है। तो मिनिमाइज रीवर्क और रिजेक्शन कम हो, गाइड एंड ऑपरेट मशीन्स, तो ये भी यहाँ पर आपने उस चीज़ को देखना है। उसके साथ ही क्या क्या मशीन ब्रेकडाउन कम हो, five S T P M, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। इससे बारे में जो है आपको नॉलेज भी होनी चाहिए। अगर आप नॉलेज लेना चाहते हैं तो हमारी एक वीडियो होगी और उसमें जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएगा। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए आपको किस तरह के जो है इंटरव्यू क्वेश्चंस हैं वो किस तरह वहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज में पूछे जाते हैं, तो आप वो जो डाउनलोड कर सकते हैं। सिक्सटी सेवेंटी पेजेस की फ़ाइल होगी पीडीएफ, उसको पढ़ के चले आना, किसी भी तरह का इंटरव्यू क्रैक करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई हैं, T P M, kaizen, five S, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो मेन आपको जो है मैनेज प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ को करनी है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मैकेनिकल इंजीनियर यहाँ पर चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पर अलग अलग चीज़ें आपको सारी चीज़ें वहाँ पर पता चल जाएंगी। टी पी एम क्या होता है, टी क्यू एम क्या होता है, C F T zero incident, F T T, O E, overall equipment efficiency किस तरह निकालते हैं, डेली प्रोडक्टिविटी आपने किस तरह करनी है, प्लान वर्सेस एक्चुअल, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको भी वहाँ पर जो है फाइल में पता चल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कहाँ दिया गया ये फ्रेशर्स, ये यहाँ पर कंपनी ने बता दिया है कि उन्हें फ्रेशर कैंडिडेट चाहिए, ठीक है। तो फ्रेशर के लिए जीरो एक्सपीरियंस दिखा दिया। आपने अप्लाई फॉर this job पे क्लिक करना है। अगर शारदा मोटर्स में पहले कभी अप्लाई किया तो दोबारा अप्लाई आपको ईमेल आईडी <clears throat> डालने की ज़रूरत नहीं है, दोबारा आपको लॉगिन ही सिर्फ करना, अपना उसी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डाल के साइन इन कर देना। जो बिल्कुल नए कैंडिडेट है जिन्होंने कभी नहीं अप्लाई किया 2024 या 2023 वाले, तो साइन अप पे जाना है और यहाँ पर साइन अप पे जाके अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना दोनों जगह, ठीक है। और यहाँ पर प्राइवेसी स्टेटमेंट को ओपन करके एग्री कर देना और साइन अप कर लेना। साइन अप करोगे आपकी वैकेंसी ही ओपन हो जाएगी, अगर नहीं भी होती है तो साइन इन कर सकते हैं, जिस ईमेल आईडी को यूज़ किया है उसी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डाल के लॉगिन कर लेना। तो लॉगिन के बाद अपनी पूरी डिटेल्स यहाँ पर डाल देना एज अ फ्रेशर या मैक्सिमम एक साल तक का एक्सपीरियंस है तो भी दोस्तों Sharda Motors Ltd के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।